स्टुडेंट्स चलिए बात करते हैं आज मॉलेक्ट्र स्पेक्ट्रस को भी यह लेक्शर नुमबर फाइफ की ठीक है तो लास्ट लेक्शर में हमने देखा था कि कैसे एक बी की जो वैल्यू है वह चेंज हो रही थी वाइदा चेंजिंग आफ बॉन लेंथ ठीक है हमने उसक प्लेशन होगा जब एक लेवल से दूसरे लेवल में जंप करेगा तो किस लेवल में उसकी जुए होगी हमसा के बात करने ओसके की इसके बार मात करने is of spectra ठीक है इसका मतलब यह है कि पहले let's suppose मेरा कोई molecule था वो j equal to zero पे है यह j equal to one है यह j equal to two है यह j equal to three है ठीक है तो क्या question arise होता है कि क्या जब मेरा molecule j equal to zero से j equal to one में जाएगा यह j equal to two से j equal to three में जाएगा यह मैं जाएगा तो क्या जो spectra आने वाला है क्या जो spectra मेरे पास आने वाला है क्या उस सबकी intensity सेम होगी या different होगी ठीक है तो इस parameter को देखने के लिए सबसे पहले हम बात करेंगे कि किस level पे किस level पे जो मतलब किस level पे energy कितनी है एक state of energy पे पहले हम उसकी बात करते है ठीक है तो उसकी बात करने के लिए सबसे पहले में एक आप फॉरिपॉबला हैrí उसके लिए इसपों मोले मैं distribution आइस आद में इसोगता है पहली कि इसकी बोलजमेंट डिस्टिबूशन फाला कि वह कहता है कि let's suppose यह आपकोई higher State है और यह आपका क्या है lower State है यह आपका क्या है lower State ठीक है यहा में nj से ना लिक है इसको ne में लिक सेखेता हूं तो दिसके ज़से और excited state विन्स पहले molecule क्या था यह ground state पर और उसके बाद माइनस ई एच अपो ईजे सौरी एजे अपोन के वी यह मेरा क्या होगा है एनेर्जी का टर्म होगा विद रिस्पेक्ट टू दे नमबर फिलेक्ट्रों इन अब उसके बाद बात करते हैं यह करता है किस पर करता है किसी दो अर्विटल की जब एनर्जी सेम होती है तो हम कहते हैं वह दो अर्विटल्स के आपस में डिजेनरेट है ठीक है इसी दिजेनरेसी को तो जो जो डिजेनरेसी होती है जिसको डिलनोट करते है जी से वह कितने आती है हमारी 2J Russ वर नमबर से मिज़ी मेरा चाहर्य टम गवेंट्म होता है समि हमारी degeneracy को complete कि आ जाता है ठीक है जैसे कहते हैं कि let's suppose मेरे पास यह मेरा क्या है जब मैं बात करूंगा अपने j equal to one की j equal to one मा अगर लेकर चलता हूं तो मेरा जो पी होता है अगर मैं इसमें जे की वैल्यू वन पूट करूंगा तो मेरा जो आएगा पी हो आएगा मेरा रूट वह कितना आएगा मेरा रूट टू और जो रूट होता है इस इस दिरेक्शन पी वैल्यू को यह दे सकता है और इस दिरेक्शन पी वैल्यू को मेरा वेल्यू को दे सकता है ठीक है यह थोड़ा आपको टिपिकल लग रहा होगा इनो ठीक है तो सिंपल बात यह है कि डिटल डिजनरेशी होती है कि इसकी रोडेशन स्पेक्ट्रसकोपी वह होती है तू जे प्लस वन वह आती है हमारी यहां से अगर देखें यहां कितनी टोटल वैल्यू जा अगर यहां पुट करेंगे तो टोटल वैल्यू कितनी आई तो डिजनरेशी कितनी हो जाती है टू जे प्लस वन ठीक है तो अगर मैं इसको यहां पुट करूंगा इस फॉर्मले में तो मेरा बन जाएगा एनी अपॉन एन जीरो इकोल टू टू जे प्लस वन इंटू एगी पावर माइनस अगर मैं इसको वैल्यू पुट कर दू माइनस भी एची जे जे प्लस वन एनेटी की वैल्यू रख दी अपॉन के भी टी ठीक है तो यह मेरा क्याएगा फॉर्मला निकल क्याएगा किसके लिए रिलेटिव इंटेंसिटी इस और रिलेटिव इंटेंसिटी प्लाइट जे रोटेशन प्लाइट वांस अगर की बी टीज़ एवी इस बोल्जमें इसकी वैल्यू कितनी होती है वन पॉंट्री एट इंटू टू दी पावर माइनस त्विटी ठीक है तो यह हमारा क्या होता है बिसिकली फॉर्मला है कब जब मैं देखना हो कि किस स्टे आ सकते हैं जिकलिन से कि कहले ठेट में हमारे अलेक्टर्न की टैकल देंसिटी कितनी है अब मैं पतला है कि मैंक्सीमम व्क्प कॉप्यूसिटिटिटि पहmist क कहा पर होगी under root kbt upon 2b hc minus half यह हमारा क्या होता है this is a formula for jmax means कौन से state में है हमारी जो energy है means जो population है वो maximum होगी उसको हम किस formula से निकालते हैं this is the formula for calculating the maximum population at which state मतरा कौन से state में maximum से ज्यादा है उसको हम calculate करते हैं इस formula से ठीक है यह बाद भी clear होगी ठीक है तो this is our formula for the relative intensities अब हम लास्ट बात करेंगे जो मैंने आपसे पहले lecture में का था कि linear के लिए कैसे करते हैं, symmetric के लिए कैसे करते हैं, spherical के लिए कैसे करते हैं, asymmetric top के लिए कैसे करते हैं, ठीक है, तो linear का दो cases थे, ठीक है, अब इसको conclude करने जा रहे हैं, chapter को, linear के हमारे दो पेस्ते, one is rigid and next one is non-rigid, non-rigid, non-rigid का formula क्या था हमारे बाद, equal to b j, j plus 1 minus d, j square, j plus 1 का whole square, this is in, if we calculate it in centimeter inverse, ठीक है, और rigid के रहे क्या था, equal to b into j, bracket में, j plus 1, ठीक है, फिर इनका delta e कैसे निकालते है, delta e इसका आता है, 2b j plus 1 minus d, j plus 1 का whole, q centimeter inverse, delta e क्या है मेरा, e2 minus e1, means higher state minus lower state की जो energy होगी, वो इसकी इतनी होती है, इसको चूल भी लिख सकते हैं, this is our case of linear molecule, ठीक है, linear होते हैं, ठीक है, तो these are the subject of our higher classes, ठीक है, अभी आप BSC पढ़ रहे हैं, तो BSC में आपका linear ही है, with a diatomic molecule, अगर हम BSC में आएंगे, तो आपका triatomic molecule से भी आपका वाला पढ़ेगा, ठीक है, this is our work for diatomic molecule, ठीक है, अब एक बात करते हैं, isotopic substitution की कलम में बात की दिये, तो अगर मैं आपसे question भूशता है, अगर let's one मेर पाई ये है, एक मेर पाई 18 है, एक मेर पाई 16 है, और एक मेर पाई normal मेरा ये है, ठीक है, मैंने क्या क्या है, एक बार इसको isotop 16 होता है, ठीक है, तो 16 ही करते हैं, अगर मैं ये consider करूँ, जैसे अगर, ये मेरा क्या है, inactive होता है, ये मेरा कैसा होगा, inactive होगा, ठीक है, लेकिन inactive है, क्योंकि इसके पर्मनेंट डायपल मुवमेंट नहीं है, लेकिन अगर इसके इसके बाद पर्मनेंट डायपल मुवमेंट है, होगा, नहीं होगा, ये भी क्या होगा, मेरा microwave inactive होगा, क्यों मेरा microwave inactive होगा, क्योंकि isotopic substitution करने की वज़े से, उसकी जो chemical properties होती है, वो change नहीं होती है, और isotopic substitution करने से, उसका mass change होगा, bond length बिल्कुल भी change नहीं होगा, अगर bond length में change होता, अगर bond length में change होता, तो हम कह सकते हैं, हाँ, it will be microwave active, ये microwave active हो सकता है, लेकिन इसकी bond length में कोई change नहीं होने के वज़े से, ये क्या होता है, अगरो मतलब microwave spectra के लिए थोड़े से क्या होता है, और इन दोनों के बीच में कोई भी change नहीं होता है, clear, I thought this will be clear, ठीक है, ये था हमारे isotopic substitution का case, next ये तो हमारे linear हो गया, उसके बाद आते है, spherical top, spherical top are microwave inactive, ये माँ आपको पहले भ ठीक है, इसको race कर देते हैं, next one is our symmetric top molecule, symmetric top, symmetric top में हमरे बाद दो case आते हैं, one is our prolate and next one is our populate, इसके लिए जो energy का formula है, इसके लिए जो हमारे energy का formula होता है, पता है, b, j, j plus one minus a minus b into k square, this is our formula for symmetric top molecule, ठीक है, अब ये जो next term आया है, इसमें extra ये, ठीक है, ये क्या होता है, where b equal to होता है, h square upon 8 pi square ib into c, where a equal to is h square upon 8 pi square ia into c, what is ia and ib, ia and ib are the moment of inertia of the two different, two different accesses, means हमरे बाद दो access होती है न, इसमें, जह हमने देखा था कि, moment of inertia symmetric top की case महात, तो symmetric top का मेरा formula होता है, ia equal to ib is greater than ic, ऐसे क्रिक होता है, मतलब दो का same होता है, और एक का, अलग होता है, ठीक है, दो का same होता है, एक का मेरा क्या होता है, तो दो same होता है, कोई ये भी हो सकता है, मतलब कोई भी, मतलब दो moment of inertia से, इसमें हमारे निकल के आती है, तो एक moment of inertia मेरा ये होता है, एक मुट्ट ऑफ इनर्सिया मेरा यह होता है ठीक है तो इसी वज़ए से जो फॉर्मला होता है वो मारा यह निकल के आता है ठीक है अगर मैं इसका डिल्टा ए निकालूं डिल्टा ए मेरा क्या आएगा तो दी इंटो जी प्लस वन ठीक है तो अगर आप चाहिए दो जाए था नहीं आएगा तो जो माइनस करूंगा तो सिंपल ही मेरा यह यह वैल्यू आएगी सिंपल है ठीक है तो इसका मतलब यह है कि जो स्पेक्टल गैप बैंड होता है इनकी बीच में जो डिस्टेंस होती है न दोनों के बीच की जिसको हमने क्या बोला था फ्रिक्वे होता है फिर 2B होता है फिर 6B होता है फिर 12B होता है तो जो इन दोनों का चेंज आता है जो यह चेंज हमार पर निकल के आता है एनर्जी के वह सिमेट्रिक टॉप मॉलेकूल में किस पर इक डिपेंड करता है सोलली डिपेंड आउन जे वैल्यूस नॉट डिपेंड आउन द से लिख दो IA not equal to IV not equal to IC ठीक है इसमें कौन से molecules आता हमारा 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 जो मैंने बात की थी वो और हमारा उजोन भी क्या था है यह सीगेंडर आता है ठीक है तो यह molecules में क्या होता है जो तीनों की हो तीनों में हैं मोमेंट ओफ इनर्शिया वो तीनों की त्विश्चण करके निकालते हैं और हम समेट्रिक टॉप प्लीकूल के लिए कोछ बेसिक एक फॉर्मला नहीं है अ थिस इसकांस ऑइदा approximations, ठीक है, तो symmetric top molecule को हम अपने molecular spectrum में बहुत कम पढ़ते हैं, means this has a very complex spectrum, ठीक है, तो ये सारे कहानी थी है, हमारी molecular spectroscopy की, ठीक है, molecular spectroscopy under rotational spectroscopy की, ठीक है, इसके बाद next lecture में हम क्या करेंगे, इस से related एक question करेंगे, जिसमें हमारा सारा का सारा जीतना हमने पढ़ा आये भी तक, वो सारा क्या होगा, cover होगा, और उसके बाद मैं क्या करूँगा, आपको infrared spectroscopy की तरफ को ले जाऊँगा, ठीक है, होब आपको इस wave use होती है, electromagnetic wave, वो हमारी क्या होती है, microwave, spectroscopy होती है, और कौन से molecules में active होते हैं, जिनके पास permanent dipole moment होना चाहिए, इसके बाद हमने चाहर टाइप के molecule की बात की थी, one is linear, symmetric, asymmetric और spherical, जिसमें asymmetric और spherical के हम study नहीं करते हैं, mostly जो major study की जाती है, वो linear molecules की की जाती है, जिसमें मैंने दो cases आते हैं, one is diatomic, one is triatomic, ठीक है, diatomic study करते हैं सबसे पहले हम, तो diatomic study करने है, सबसे पहले हमने क्या करा, moment of inertia calculate क्या था, i equal to time mu, r square, where mu is the reduced mass and r is the distance between them, उसके बाद हमने निकाला था, उससे calculate करके b की value, means energy निकाली थी, energy को पहले हमने equal to half mb square, उसको हमने मतलब rotation के term में प constant, उसके वह लिए होती है, h square upon 8 pi square i, ठीक है, अब इसको, जूल के, इसको, यह हमने जूल में निकाला था, center में निकालेंगे, तो h upon 8 pi square i, c हो जाएगा, ठीक है, पर जीज़ा, rotational quantum number h is the plan constant, यह सब आपको पता हुगा, उसके बाद हमने delta i निकाला था, delta i is equal to 2b into j plus 1 में रहा जाता है, this is case over linear, उसके बाद हमने थोड़ा microwave, oven के बारे में study किया था, उसके बाद हमने थोड़ा था, और इसको देखा था, किसके respect में, फिर हमने symmetry top में गए, isotopy substitution पढ़ा, देखा कि कोई change नहीं आता है, जो inactive है, वो inactive हैगा, बस it only change in the atomic mass, यह हमने को reduced mass, reduced mass में डिक्टी इसके बाद हम बात करेंगे किसके बारे में, infrared spectroscopy के बारे में, जिसको हम बोलते है, vibrational spectroscopy, और उससे पहले हम क्या करेंगे, question को deal करेंगे, जिसके नहीं में सारा का सारा पढ़ेंगे, ठीक है, तो देख लीजे आप, अगर आपको गोई doubt हो, तो पूछ लीजे, आपको दिया था, ताकि आप वीडियो के बीच में भी क्या कर सके, ठीक कर सके कि, ऐसा कौम सा पार्ट था, जो मुझे सौंझ में नहीं, तो पांच लेक्चर सा आपके rotation spectroscopy है, कोई भी लेक्चर में, कोई प्रोग्रम हो तो आप नीचे comment box में लिख दीजिएगा, I will give you answer of this और लास बात आपके लिए important कि जब हम microwave spectra लेते हैं, जो हम spectros को भी, मतलब जो machine हम use करते हैं, उसे basically, जो sample use किया जाता है, उसकी state, कैसे होती है, gas state में होता है, ठीक है, this is the point for you, कि जब हम sample लेते है microwave में, तो वो कैसा होता है, gases में होता है, ओके, तो मिलते है next lecture.